आज हम बना रहे हैं इंस्टेंट प्रीमिक्स से गुलाब जामुन। इंस्टेंट प्रीमिक्स से गुलाब जामुन बनाना तो वैसे बहुत ही आसान है, ऐसा हर किसी को लगता है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। प्रीमिक्स से गुलाब जामुन बनाते वक्त बहुत सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे कि तेल में जाते ही गुलाब जामुन फट जाते हैं, ऐसे उन पे क्रैक आ जाते हैं, या वो फूलते तो हैं लेकिन रबड़ी से बन जाते हैं, तो ऐसा क्यों होता है? या फिर गुलाब जामुन इतने सख्त बनते हैं कि वो शुगर जैसा हम बनाते हैं ना चाशनी, वो पी ही नहीं पाते, वो ऑब्जर्व ही नहीं कर पाते चाशनी से, तो वो बहुत ही कड़क से बन जाते हैं। ऐसा क्यों होता है, ये सब हम इस वीडियो में देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने चितड़े का ये प्रीमिक्स लिया है। ऐसा कोई नहीं कि आप चितड़े का ही लीजिए, मैं कोई ब्रांड आपको प्रेफर नहीं कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने यूज़ किया इसलिए आपको मैंने बताया है। तो यहाँ पे मैंने 200 ग्राम वाला पैकेट लिया है, आप कौन सा भी प्रीमिक्स ले सकते हैं, लेकिन आज मैंने चितड़े का यूज़ किया है। इससे गुलाब जामुन मेरे राय बता रही हूँ मैं आपको, बहुत ही बढ़िया बनते हैं, सॉफ्ट, मुलायम और स्पंजी से गुलाब जामुन बनते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा पतीला लिया है और इसमें अब हम गुलाब जामुन का प्रीमिक्स डाल देंगे। गुलाब जामुन ऐसी रेसिपी है जो हर किसी को पसंद आती है, खाने में गुलाब जामुन हर किसी को पसंद आते हैं और उसको बनाना भी बहुत आसान है, लेकिन कुछ छोटी-छोटी बातें होती हैं उनका ध्यान हमें रखना पड़ता है, तभी वो गुलाब जामुन वैसे परफेक्ट बन पाते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने ये प्रीमिक्स डाल दिया है, इसको हम हाथ से थोड़ा सा ऐसा मिलाएंगे ताकि इसमें कुछ गुठलियाँ होगी तो वो निकल जाएगी। और प्रीमिक्स को भिगोने के लिए यहाँ पे हमने पानी का यूज़ नहीं करना है, हमें दूध लेना है, दूध से ही प्रीमिक्स भिगोइए। गुलाब जामुन का आटा हमेशा दूध से ही लगाना चाहिए। दूध से आटा लगाएंगे तो क्या होगा, आटा बहुत ही सॉफ्ट और बनेगा और उससे गुलाब जामुन हमारे स्पंजी बनेंगे, बहुत ही मुलायम से गुलाब जामुन बनते हैं दूध डालने से। तो आप इस बात का ध्यान दीजिए, गुलाब जामुन बनाते वक्त पानी के बजाय दूध यूज़ कीजिए। और यहाँ पे दूध हमें रूम टेम्परेचर वाला ही यूज़ करना है, ना ही गर्म ना ही फ्रिज वाला, ऐसा कोई दूध नहीं चाहिए। रूम टेम्परेचर वाला दूध लीजिए और दूध को ऐसे थोड़ा थोड़ा सा डालना है, देख सकते हैं आप। और इसको ऐसे हमें गूंदना नहीं है जैसे आटे जैसा, इसको ऐसे मिलाइए और इसका एक डो बना बनाइए। ठीक है, ऐसे इसको ऐसे मिलाना है, पास पास लाइए, ऊपर से हाथ फिराइए और डो बनाइए। ये पहली प्रोसेस है गुलाब जामुन बनाने की। जैसे पहले ही बात, यहाँ पे ही आपके गुलाब जामुन बिगड़ सकते हैं अगर आपने आटा सही से नहीं लगाया तो। तो आटा लगाते वक्त कुछ बातों का ध्यान दीजिए, जैसे दूध से आटा लगाना है और थोड़ा-थोड़ा दूध डालना है, एकदम से दूध नहीं डालना है। और आटे को हमें मलना नहीं है, सिर्फ इसको ऐसे मला मिलाना है। मिलाते हुए आटे को गूंदिए और अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही दूध लीजिए। यहाँ पे मुझे इस कप से आधा कप दूध लगा। कुछ प्रीमिक्स भिगोने के लिए थोड़ा सा दूध कम ज़्यादा हो सकता है, तो जितना चाहिए उतना लीजिए और थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर इसका डो लगाइए।
और इसका डो हमें ना ही ज़्यादा सख्त लगाना है, ना ही सॉफ्ट। देखिए आप देख सकते हैं मीडियम कंसिस्टेंसी का। और जितना बड़ा आपको gulab jamun बनाना है उतनी गोली लीजिए और उसे हाथ पर ऐसे अच्छे से बनाइए। देखिए कितना आसानी से बन रहा है और एक भी क्रैक नहीं आ रहा है। ये परफेक्ट डो लगाने के वजह से ही होता है। आप परफेक्ट डो लगाइए तो देखिए कितने बढ़िया सा gulab jamun बनकर तैयार है, एक भी क्रैक नहीं है। और gulab jamun का साइज़ आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, छोटा या बड़ा। तो इस तरह से मैं सभी gulab jamun यहाँ पे बनकर तैयार कर लूँगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने सभी गोलियाँ ऐसे बनकर तैयार कर ली हैं। तो इसे अब हम साइड में रख देंगे। किसी भी त्यौहार पर आप इसे बना सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। तो देखिए अब तेल
gulab jamun तलते वक्त हमें कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे कि देखिए gulab jamun तलने के लिए कढ़ाई को हमें ऐसे फ्लैट वाली कढ़ाई लेनी है और तेल ज़्यादा डालना है, कम तेल में gulab jamun नहीं तलने हैं। अगर आप कम तेल में gulab jamun तलेंगे तो वो चपटे बनेंगे। gulab jamun की गोली हमने डाली तो वो एटी नाइन्टी परसेंट तक अंदर तेल में डिप होनी चाहिए, तभी वो अच्छे से फूल पाएगी।
जब तक हाँ तेल गर्म हो रहा है तब तक हम चाशनी भी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इस कटोरे से दो कटोरी चीनी ली है, क्योंकि gulab jamun गरम गरम ही हमें चाशनी में डालने होते हैं, तभी वो अच्छे से चाशनी को ऑब्जर्व कर पाते हैं। तो इसी कटोरे से अब तीन कटोरी हम इसमें पानी डालेंगे। दो कटोरी चीनी ली थी तो उसमें तीन कटोरी पानी। ये मेजरमेंट परफेक्ट है, क्योंकि gulab jamun की चाशनी ज़्यादा मीठी नहीं होती है और ना ही ज़्यादा गाढ़ी होती है, वो पतली सी ही चाशनी बनती है। तो अब हम इसको रख देंगे साइड पर और ये चाशनी भी बनेगी। इसमें कड़छी से ऐसे हिलाइए बीच बीच में। तो देखिए यहाँ पर एक तरफ हमारी चाशनी बन रही है और एक तरफ gulab jamun तलने के लिए तेल भी गर्म हो रहा है। ये दोनों एक ही टाइम करना है। तो देखिए तेल यहाँ पे अच्छा गर्म चाहिए हमें। जैसा मैंने पहले आपको कहा, हमें यहाँ पे gulab jamun तलने के लिए ऐसी प्लेन वाली कढ़ाई लेनी है, जैसे कि वो ऐसे डीप वाली कढ़ाई लेंगे ना आप, खोल वाली, तो उसमें क्या होगा अच्छे से gulab jamun तल नहीं पाएंगे, नीचे वाले जल्दी से बन जाएंगे और ऊपर जो रहेंगे वो अच्छे से नहीं हो पाएंगे। तो gulab jamun तलते वक्त हमें कोई भी फ्लैट पैन या कढ़ाई का यूज़ करना है और तेल की क्वांटिटी अच्छी ही रहने देनी है। जैसे मैंने पहले कहा, कुछ बातें हमें आपको यहाँ पे बार-बार बता रही हूँ ताकि आप वो मिस ना करें और आपके gulab jamun फैल ना जाए। तो देखिए तेल का टेम्परेचर आप देख सकते हैं, जैसे हम gulab jamun इसमें डालेंगे तो इतना ही तेल का टेम्परेचर हमें चाहिए, जैसे कि वो जल्दी से कलर ना चेंज करें और अंदर से कच्चे ना रहें। और gulab jamun डालते वक्त ही हमें इसको कड़ची से नहीं हिलाना है, उसको ऐसे कड़ची इसको टच नहीं होनी चाहिए, साइड में ऐसे तेल को हिलाइए और gulab jamun ऐसे इसमें घूमते रहेंगे और नाचते रहेंगे। तो अगर आपने इसको जल्दी से ही कड़ची लगा दी ना तो क्या होगा, gulab jamun फटने के चांसेस होते हैं।
अगर यहाँ पे तेल का टेम्परेचर बिल्कुल ही लो रहने दिया या तो गुलाब जामुन ऊपर से ऐसे पके पके से नहीं बनेंगे, ऊपर की स्लाइड जो होती है ना उनकी, तो वो ऐसे दरदरी सी बनेगी। और तेल का टेम्परेचर बिल्कुल हाई हो गया, गर्म तेल में अगर आपने गुलाब जामुन तले तो वो ऊपर से तो अच्छा कलर आएगा, लेकिन अंदर से वो कच्चे ही रहेंगे। तो तेल का टेम्परेचर पर आप ध्यान दीजिए और डालते वक्त उसमें डालने से एक दो सेकंड में ही उसको ऐसे कड़ची से नहीं घुमाना है। साइड में ऐसे हमें तेल को हिलाना है ताकि वो नीचे से उसका कलर ना डार्क हो जाए और नीचे से वो चिपके भी नहीं। और आपकी कढ़ाई में जितने गुलाब जामुन आते हैं उतने ही डालिए, एकदम से गुलाब जामुन नहीं डालना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने दस बारह ऐसे गुलाब जामुन डाले हैं ताकि इस कढ़ाई में जितने आते हो। और उसको साइड से ऐसे तेल को हम हिलाते रहेंगे ताकि सभी साइड से गुलाब जामुन अच्छे से कलर आ जाए, इवन कलर में तल जाए। नहीं तो क्या होता है, नीचे की साइड डार्क हो जाती है और ऊपर के साइड वो इतनी अच्छी कलर नहीं आ पाता है। ये सभी बातें मैं आपको इसलिए क्लियर कर रही हूँ ताकि आप पहली बार भी गुलाब जामुन बनाएं तो आपके गुलाब जामुन भी परफेक्ट ही बनेंगे। गुलाब जामुन बनाते वक्त ही छोटी-छोटी बातों का ध्यान दीजिए, परफेक्ट गुलाब जामुन बना पाएंगे आप। तो देखिए इसको ऐसे हमें हिलाते रहना है और गैस की फ्लेम को बिल्कुल भी हाई नहीं करना है, एकदम ही स्लो फ्लेम पर ही गुलाब जामुन तलना है। और गुलाब जामुन तलते वक्त हमें पेशेंस रखना पड़ता है, जल्दी से झटपट से गुलाब जामुन तलकर तैयार कर लिए ऐसा नहीं करना है। स्लो फ्लेम पर हमें इसको लगातार ऐसे हिलाते हुए तलना है। कम से कम एक बैच तलने के लिए आपको सात से आठ मिनट तो लगेंगे ही, पेशेंस रखना है। और देखिए गुलाब जामुन को कितना बढ़िया कलर आ गया है। और आप तेल भी देख सकते हैं बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है, परफेक्ट कलर है। तो हम इसको और एक सेकंड के लिए ऐसे ही इसमें फ्राई करेंगे ताकि इसका कलर और भी बढ़िया हो जाए। स्लो फ्लेम पर तलने से क्या होता है, इसमें अंदर तक गुलाब जामुन पक जाते हैं और वो चाशनी को ऑब्जर्व कर पाते हैं। नहीं तो अंदर के कच्चे रहेंगे गुलाब जामुन तो चाशनी को अच्छे से ऑब्जर्व नहीं कर पाएंगे। गुलाब जामुन तलते वक्त बातों का ध्यान रखिए, जैसे कि तेल हमें अच्छे खासे तेल में ही गुलाब जामुन तलने हैं, कम तेल में गुलाब जामुन नहीं तलने हैं और गैस की फ्लेम हमें स्लो ही रखनी है। तो देखिए एक तरफ हमारी चाशनी भी बन रही है, इसको भी बीच बीच में चलाना है हमको। तो अब हम इसको, इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें इलायची का पाउडर डालेंगे। गुलाब जामुन की चाशनी में इलायची का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया लगता है, तो मैंने इसमें एक चम्मच के करीब करीब इलायची का पाउडर डाला है। आप इलायची का पाउडर की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से।
तो देखिए gulab jamun की चाशनी चाशनी बनाते वक्त उसको कितनी तार की रखनी है। gulab jamun की चाशनी ऐसी कोई तार की नहीं होती, एक तार की या दो तार की। ऐसे हाथ पर लीजिए और ऐसा आपने चिपचिपा लगे तो समझ लीजिए चाशनी बन गई है। मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है चाशनी की और यहाँ पे देखिए हमारे gulab jamun का कलर देखिए आप, बिल्कुल भी परफेक्ट जैसा पैकेट पे दिया है ना कलर, वैसा ही कलर आया है। और ऊपर से एक भी क्रैक नहीं है, बिल्कुल भी फटे नहीं है, बबल्स नहीं है gulab jamun पर, ना ही वो चपटे बने हैं। बिल्कुल परफेक्ट gulab jamun बनकर तैयार है। और तेल भी देखिए आप, बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है। वीडियो में बताई गई सभी बातों को आप फॉलो कीजिए, सभी ट्रिक को फॉलो कीजिए, आप भी ऐसे ही परफेक्ट gulab jamun बना पाएंगे। तो देखिए अब हम दूसरी बैच भी इसी तरह से तलकर तैयार कर लेंगे। तो दूसरी बैच तलते वक्त भी हमें ध्यान देना है कि गैस की फ्लेम हमें स्लो ही रखनी है, तेल का टेम्परेचर हमें इतना ही चाहिए। जैसे हम gulab jamun इसमें डालेंगे तो इतनी ही बबल आनी चाहिए, एकदम से gulab jamun फूलकर ऊपर नहीं आना चाहिए। और इसको भी हमें साइड से हिलाना है तेल को, ताकि gulab jamun अच्छे से इवन कलर में तलते रहे और इस पर इवन कलर आए। तो देखिए ये पहली बैच को हम गरम-गरम ही इस चाशनी में डालेंगे, क्योंकि gulab jamun को हमें गरम ही चाशनी में डालना होता है, इसको पूरा ठंडा नहीं करना होता है। चाशनी गरम हो तभी हम इसमें gulab jamun डाल देंगे। आप gulab jamun की साइज़ देख लीजिए और जब एक दो घंटे के बाद मैं दिखाऊंगी ना आपको, तब आप इसकी साइज़ देखना। तो ये तो पहली बैच ही हमने डाली है। तो देखिए दूसरी बैच भी मैंने इसी तरह से तैयार कर ली है। तो पहली दूसरी बैच तैयार होने तक देखिए हमारे पहली बैच के gulab jamun ने कितनी चाशनी पी ली है। आप देख सकते हैं वो फूलकर कितने बड़े हो गए हैं। ये तो अभी और भी बड़े हो जाएंगे, क्योंकि इसको तो हमें और भी एक से दो घंटे के लिए रखना है। अभी तो ये बहुत गर्म है। तो देखिए कितना बढ़िया सा बन रहा है gulab jamun. तो इसे अब हम ढककर दो घंटे के लिए रख देंगे। कम से कम इसे हमें चाशनी में दो घंटे के लिए तो रखना ही है, उससे ज़्यादा भी आप रख सकते हैं लेकिन कम नहीं, क्योंकि इसमें चाशनी भी ऑब्जर्व होनी चाहिए। तो आप दो घंटे बाद देख सकते हैं। देखिए आप gulab jamun कितने बढ़िया बने हैं। gulab jamun की साइज़ देख सकते हैं आप, डबल हो गई है। जैसा मैंने कहा था डबल हो जाएंगे, वैसे ही परफेक्ट डबल साइज़ का gulab jamun बना है। और आप देख सकते हैं चाशनी में दो घंटे रहने के बाद भी बिल्कुल भी ऊपर की स्लाइड इसकी फटी नहीं है या दरदर सी नहीं हुई है, बिल्कुल प्लेन gulab jamun बनकर तैयार है। और चाशनी भी इतनी बहुत बढ़िया से ऑब्जर्व कर ली है। देखिए आप देख सकते हैं नीचे भी चाशनी लग रही है मेरे हाथ पे। तो रक्षाबंधन हो या दिवाली या और कोई भी त्यौहार, आप gulab jamun को इस रेसिपी से ज़रूर बनाइए, परफेक्ट ही gulab jamun बना पाएंगे। अगर आप नए भी हैं, कभी भी gulab jamun नहीं बनाया है, तो इस रेसिपी को देखकर आप gulab jamun बना पाएंगे, क्योंकि इसमें मैंने पूरे टिप्स और ट्रिक्स और सभी बातें क्लियर की हैं।
आप gulab jamun को देख सकते हैं, एक अन एक gulab jamun परफेक्ट बना है, ऐसा नहीं एक बना फुला है एक बिचक गया है, ऐसा कुछ नहीं है। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको कट करके भी दिखा रही हूँ gulab jamun को, और कट भी देखिए कितनी आसानी से हो रहा है और अंदर तक जूसी gulab jamun बना है। आप देख सकते हैं अंदर की जाली कितना परफेक्ट gulab jamun बना है। आशा करती हूँ मैं सभी ट्रिक्स और सभी बातें यहाँ पे क्लियर कर चुकी हूँ। जो gulab jamun बनाते वक्त हमें दिक्कत आती है वो सभी बातों को मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया है। फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है या कोई दिक्कत आ रही है gulab jamun बनाते वक्त, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। तो इसको हमने थोड़ा सा गार्निश किया है, ये ऑप्शनल है। इसमें मैंने कुछ बादाम डाल दिए है कट करके और कोकोनट डाल दिया है, डेसिकेटेड कोकोनट। तो देख सकते हैं आप gulab jamun कितना रसीला और बढ़िया सा बन गया है। तो gulab jamun की रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसको ज़रूर शेयर कर दीजिए। और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलती है नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।